नमस्कार, आप देख रहे हैं The News, आपके साथ मैं सृष्टि मिश्रा। झारखंड से बिहार तक आंच, तेजस्वी से जांच, ये है आज का मामला। और बड़ी खबर इस वक्त की, लैंड फॉर जॉब स्कैम, तत्कालीन रेलवे मिनिस्टर रहे लालू प्रसाद यादव। और आपको बता दें, बिहार के मुख्यमंत्री रहे खूब दिनों तक, खूब चर्चाएं बटोरी, बिहार को बर्बाद किया ऐसा BJP कहती है, जनता कहती है। लेकिन बड़ी खबर सुन लीजिए, ED के मामले में कल लालू प्रसाद यादव से 10 घंटे से भी ज्यादा पूछताछ हो चुकी है। लालू प्रसाद यादव से पूछताछ हुई है। आज Tejashwi Yadav के लिए 60 सवालों की लिस्ट ED तैयार कर ली है। बड़ी खबर इस वक्त की, ED ने, एनफोर्समेंट डायरेक्टर ने यानी प्रवर्तन निदेशालय ने यहां पर लालू प्रसाद यादव से सवाल किया। पूरे अधिकारी, Delhi की एक अधिकारी की टीम, बता दें आपको, पटना रवाना हुई थी और वहां पर सीआरपीएफ के जवान मौजूद रहे। मैं आपको वो भी बताऊंगी क्यों, क्योंकि लालू प्रसाद यादव अपने खूब कार्यकर्ताओं के साथ आए थे और खूब हंगामेबाजी हो रही थी। उनकी बेटी और सांसद मीसा भारती भी वहां पर मौजूद थी। मीसा भारती ने सुरक्षा कर्मियों से थोड़ी उनकी खटपट भी हुई है, इस वजह से वहां पर सीआरपीएफ के जवान मौजूद रहे। जवानों की टुकड़ी वहां पर भेजी गई। ये इसलिए हुआ क्योंकि आपने देखा होगा दर्शकों, पश्चिम बंगाल में कैसी स्थिति हुई थी। पश्चिम बंगाल में ED के साथ मारपीट हुई, वहां तो खैर इम्तिहान हो गई और वहां पर तो खैर आतंकवाद की पराकाष्ठा ममता बनर्जी हमेशा तय करते नजर आती है। खैर, लेकिन यहाँ लालू प्रसाद यादव देखिए उतने भी नहीं है कि वो मारपीट करते, ऐसा बिल्कुल नहीं है। तो देखिए शांति से कहा जा रहा है कि शांति से भी पूछताछ हुई है और झंझना भी गए। झल्लाहट लालू प्रसाद यादव की कल सामने आई थी, क्योंकि ED ने घुमा फिरा कर वही सवाल पूछे। जाहिर सी बात है आप एक बार में जवाब नहीं देंगे, ये ED है, एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट है, तो आपसे सवालों की लिस्ट तैयार की हुई है, तो आपसे तो जांच पड़ताल में पूछेगी ही। अब आप आ जाइए, Tejashwi Yadav अपने आवास से रवाना हो चुके हैं। बड़ी खबर इसके साथ Tejashwi Yadav के पीछे पीछे जो गाड़ी में उनके समर्थक थे, Tejashwi Yadav जिंदाबाद के नारे लगाते हुए उनके साथ चल पड़े हैं। कल भी लालू के साथ यही देखा गया, लालू प्रसाद यादव के साथ बड़े बड़े नेता और उनके कार्यकर्ता सब राजद के, वो सब आए थे और नारेबाजी शुरू हुई थी, लालू प्रसाद यादव जिंदाबाद। रात में आपको बता दें, सुबह लालू प्रसाद यादव से पूछताछ हुई और उन्हें रात के 9 बजे के बाद छोड़ा गया। उसके बाद वहां पर लालू प्रसाद यादव के समर्थक मौजूद रहे। और यह भी मैं आपको बता दूं, 4751 पन्नों की लिस्ट तैयार की गई है और ये चार्ज शीट है 4751 पन्नों की। और चार्जशीट के अलावा बता दें आपको, हृदयानंद चौधरी के स्वीकृति बयान को भी लेकर यहां पर राउज एवेन्यू कोर्ट में जो दायर हुई उसको साथ लेकर कल आया गया था, जिसको दिखाकर भी सवाल लालू से पूछे गए। लालू प्रसाद यादव से ED दफ्तर में चार्जशीट पर सारे सवाल पूछे गए और जो जो उनके ऊपर आरोप है, किससे कितना जमीन लिया, बच्चों का भविष्य काहे अंधकार में डाला। और बता दें सम्राट चौधरी भड़क गए हैं। सम्राट चौधरी पहले BJP के अध्यक्ष हुआ करते थे बिहार के, और देखिए तेज तरार नेता हैं, हमेशा ही आक्रामक रहते हैं और लालू पर सबसे ज्यादा रहते हैं। अभी डिप्टी सीएम बनाए गए हैं, एक बड़ा कार्य उनको मिला है। उन्होंने बोला कि जिस तरीके से लालू प्रसाद यादव रेलवे मिनिस्टर रहे हैं,
ए, एक चीज बताइए, उन्नीस सौ संतानवे में किसकी सरकार थी? और लालू प्रसाद जी जब मुख्यमंत्री रहे तो चारा खा गए, और जब रेल मंत्री हुए तो वो बच्चों की नौकरी खा गए। तो इसका जांच तो होगा ना। जांच यदि जमीन किसी का लिखवाया, आप लोग मीडिया के साथी हैं, महुआ बाग चले जाइए, आपको जमीन भी दिखाई दे देगा। पटना में ऐसे और पूरे बिहार में हजारों बच्चे हैं जिनका लालू प्रसाद जी के परिवार के लोगों ने जमीन लिखवाने का काम किया। इसलिए जो जमीन लिखवाएगा उसको ED तो पूछेगा ही।
और देखिए लालू प्रसाद यादव के बारे में ये बयां करते नजर आए कि लालू प्रसाद यादव जो हैं वो 1997 से ही पावर में हैं और ऐसे में लालू प्रसाद यादव की राजनीति इतनी पुरानी है तो लालू प्रसाद यादव ने जब दो घोटाले किए, एक पहले तो चारा चोरी का किया, उसके बाद लैंड फॉर जॉब स्कैम किया। अब मैं आपको बता दूं, इसी के मद्देनजर लालू प्रसाद यादव ने तत्कालीन रेलवे मिनिस्टर रहकर यह घोटाला किया था और जमीन के बदले नौकरी दी गई थी। और ये जमीन उनके बेटे Tejashwi Yadav, ये जमीन उनकी पत्नी राबड़ी देवी, ये जमीन उनकी बेटी मीसा भारती, और देखिए इसके साथ कई ऐसे अधिकारी हैं जिसके आवंटित की गई थी। और इसी चार्जशीट में तेजस्वी का नाम आया। तेजस्वी का नाम आया तो भैया तेजस्वी फंस गए। अब तो ना कुर्सी रही, ना पद रहा, ना इज्जत रही। तो Tejashwi Yadav एक तरफ कुआं एक तरफ खाई, ऐसी स्थिति में आ गए हैं। पूरे लालू प्रसाद यादव की पार्टी आ गई है वैसी स्थिति में। अब देखिए दोनों बाप बेटों पर गिरफ्तारी की तलवार लटक रही है और कितना पुराना मामला है, अब तक गिरफ्तारी क्यों नहीं हुई, ये पूरी जनता देश की पूछ रही है कि इतना बड़ा घोटाला किया, भर्ती ऐसे की विद्यार्थियों को अंधकार में डाला, युवाओं को यहाँ पर रोजगार दिया तो जमीन ली गई। और देखिए ऐसे में जो बाकी युवा हैं वो तो छट गए, जो तेजस्वी युवा होंगे, जो तेज तरार युवा होंगे, आपने घोटाले इतने किए रेलवे में कि जिस तरीके से युवाओं के भविष्य को अंधकार में ढकेल दिया। और यही वजह है कि सम्राट चौधरी बरसते नजर आए हैं। सम्राट चौधरी ने कहा है साफ तौर पर कि Tejashwi Yadav और लालू प्रसाद यादव की बात छोड़िए, लालू प्रसाद यादव तो जब से मुख्यमंत्री रहे हैं और जब से रेलवे मिनिस्टर रहे थे केंद्र में, देखिए कितना बड़ा पद उनको मिला हुआ था, उन्होंने घोटाले किए और इन्होंने लैंड फॉर जॉब स्कैम किया, इन्होंने चारा चोरी का काम किया, तो ED तो जांच करेगी ही। सम्राट चौधरी ने कहा ED बिल्कुल जांच करेगी और ED क्या जांच करती है हम भी उसका इंतजार करेंगे। तो देखिए आपको मैं बता दूं, आज Tejashwi Yadav के लिए 50 पन्नों की लिस्ट तैयार की गई है। Tejashwi Yadav से यहां पर खूब सवाल पूछे जाएंगे। 60 सवाल तैयार किया है ED ने, एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट ने।
साठ सवाल तेजस्वी के लिए तैयार किया है। आपको बताना होगा किसके किसके नाम पर जमीन है, आपको यह भी बताना होगा कितने युवाओं से जमीन ली गई और उनको ग्रुप डी में नौकरी दी गई। जी हाँ, रेलवे के ग्रुप डी में पदों में अतिरिक्त भर्तियां की गई थी और धांधली की गई, बहुत बड़ी धांधली थी। और यही वजह है कि बिहार आज हर वजह से पिछड़ता जा रहा है। बिहार समृद्ध है। देखिए, बिहारियों की इम्तिहान नहीं है। बिहारियों के बारे में कहा जाता है कि जहां बैठ जाते हैं वहीं पर ऊंचे स्थान प्राप्त करके ही दम लेते हैं। बिहारियों को इतना तेजस्वी माना जाता है। बिहार राज्य बहुत समृद्ध है, वहां से बड़े-बड़े शूरवीर और बता दें आपको विद्वान निकले हैं। और यही वजह है कि लालू प्रसाद यादव ने जो बिहारियों के साथ यादव कहा जा रहा है कि फंसेंगे जरूर ईडी के सवालों से। आपको बता दें, कल लालू प्रसाद यादव से जब पूछताछ की गई, नौ घंटे से ज्यादा पूछताछ हुई है, तो उनकी बेटी बाहर मौजूद थी और एक मंदिर में वो कुर्सियां लगाकर बैठ गई। वहां पर कई लोग मौजूद रहे। उन्होंने, उनकी बेटी ने थोड़ा चिल्लाया भी, उनकी बेटी ने वो चिल्लाती नजर भी आई थी सुरक्षाकर्मियों पर। मैं आपको बता दूं, लालू प्रसाद यादव का किडनी ट्रांसप्लांट हुआ था और उसके बाद से ही वो दवाइयों पर चल रहे हैं। और उनकी बेटी ने कहा अमानवीय व्यवहार है, मेरे पिता बूढ़े हो चुके हैं। देखिए, आपके पिता बूढ़े हो गए हैं, लेकिन जनता यह सवाल कर रही है कि जब आपके पिता यहाँ पर युवाओं के साथ खिलवाड़ कर रहे थे तो आपके मुंह से शब्द काहे नहीं निकले? जो आज आपको लग रहा है कि आपके पिता बूढ़े हो गए हैं, पुराने नेता हो गए हैं, क्यों ऐसे ढकेला जा रहा है और अब उनकी उम्र नहीं बची है जेल जाने की। ये सब बातें कही गई उनके परिवार की तरफ से। आपको बता दें दर्शकों, लालू प्रसाद यादव घूमे भी हैं और अपने आप को रिफ्रेश करने के लिए ईडी कार्यालय में टहलते हुए भी नजर आए थे। और ईडी के अधिकारियों ने यह जानकारी दी कि लालू प्रसाद यादव से बार बार जब जब सवाल पूछा जा रहा था तो वो झलझला भी गए थे, वो उनकी झल्लाहट निकल रही थी। और ये इस वजह से क्योंकि ईडी घुमा फिरा कर सवाल एक ही सवाल पूछती जा रही थी। तो देखिए, आपको झेलना पड़ेगा। एक और मैं आपको बात बता दूं, मीसा भारती को वहां पर अलाउड किया गया था कि वो अपने पिता को दवाइयां दे पाए। लालू प्रसाद यादव के सुबह का नाश्ता, दोपहर का खाना और शाम का नाश्ता और फिर उसके बाद खाना सब दिया गया ईडी कार्यालय में। तो लालू प्रसाद यादव के स्वास्थ्य को देखते हुए उनके साथ मानवीय व्यवहार किया गया है और यही वजह है कि बार बार मीसा भारती गलत इल्जाम लगा रही है कि अमानवीय व्यवहार है। बता दें आपको, उनको दवाइयां दी गई, मीसा भारती को वहां अलाउड किया गया, वो अपने पिता को दवाई खिला पाए। और लालू प्रसाद यादव से सवाल पूछे गए, सभी सवालों के जवाब से ईडी खुश नहीं है। देखने वाली बात इसमें यह हो जाती है कि चार्जशीट में Tejashwi Yadav का नाम आया है। Tejashwi Yadav के साठ सवालों की लिस्ट तैयार है और अब क्या करेंगे Tejashwi Yadav? देखिए, जब आज निकले तो बिल्कुल हीरो अंदाज में निकले थे, उनको ऐसा लग रहा था कि वो कहीं जंग लड़ने जा रहे हैं, लेकिन वहां पर जनता ये नारे लगा रही थी Tejashwi Yadav जिंदाबाद। और Tejashwi Yadav को जनता लिख रही है कि इस तरीके से ये हाथ जोड़कर सबसे रिक्वेस्ट कर रहे हैं, जिसे लग रहा है पता नहीं कहाँ जा रहे हैं। हाथ जोड़कर उन्होंने कहा कि मुझे जाने दीजिए, यहाँ पर मुझे मत घेरिए। खैर, आज देखने वाली बात यह हो जाएगी, तमाम समर्थकों के नारेबाजी के बाद जो हौसला अफजाई का काम किया जा रहा है, Tejashwi Yadav फंसेंगे ईडी के सवालों से या फिर बचेंगे? बने रहिए, जो भी आपकी राय हो जरूर रखिए। बिहार की सियासत ने ली करवट, लालू प्रसाद यादव के पूरे परिवार पर संकट, एक तरफ खाई एक तरफ कुआं। और कल कुर्सी गई, आज ED ने बुलाई, ये परिभाषा दी जा रही है। अब आपकी राय रखिए जरूर। बिहार की राजनीति अपने चरम सीमा पर, नीतीश तो देखिए शांत हो गए हैं, नीतीश के चेहरे पर आप कामनेस देख सकते हैं, वो शांत हो चुके हैं, उन्होंने कह दिया घर वापसी कर ली है, कहीं नहीं जाऊंगा। आप राय रखिए, शुक्रिया।